आपका पहला कोश्चन है ऐसा कौन सा जीब है जो मृत्तू तक नहीं सोता है तो आपका सही दवाब होगा ओप्शन नमबर C is the right option चीटे आपका अगला कोश्चन है ऐसा कौन सा जानबर है जो अपनी मा को नहीं देख सकता तो इस कोश्चन का जो सही जवाब होगा ओप्शन नमबर C is the right option बिच्चू आपका अगला कोश्चन कौन सा जीब रात होते ही अंधा हो जाता है तो इस कोश्चन का जो सही जवाब होगा ओप्शन नमबर B is the right option मुरगा आपका अगला कोश्चन है दही के साथ क्या खाने से इनसान मर सकता है तो इस कोश्चन का जो सही जवाब होगा ओप्शन नमबर B is the right option मचली मचली को दही के साथ खाने से इनसान मर सकता है आपका अगला कोश्चन है ऐसा कौन सा जीव है जो आँखे बंद करके भी देख सकता है तो इस कोश्चन का जो सही जवाब होगा ओप्शन नमबर D is the right option उल्लू आपका अगला कोश्चन ऐसा कौन सा जीव है जिसकी आँखे नहीं होती है तो इस कोश्चन का जो सही जवाब होगा ओप्शन नमबर A is the right option के चुआ आपका अगला कोश्चन कौन सी मचली का पेट सिर में होता है तो इस कोश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन नमबर C is the right option जीगा जीगा मचली का सिर पेट में होता है आपका अगला कोश्चन चाय की खेती के लिए कौन सा राज मशूर है तो इस कोश्चन का जो सही जबाब होगा ऑप्शन नमबर B is the right option आश्रम आपका अगला कोश्चन विष्च का सबसे बड़ा महादीप कौन सा है तो इस कोश्चन का जो सही जबाब होगा ऑप्शन नमबर B is the right option आश्रम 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 विष्च का सबसे बड़ा महादीप है आपका अगला कोश्चन किस देश के लोग सबसे ज़्यादा पीज़ा खाते हैं तो इस कोशन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन नमबर सी इस दर आइट ऑप्शन अमेरिका अमेरिका देश के लोग सबसे ज्यादा पीजा खाते हैं अगला कोशन है किस जीब का दिल एक मिनट में एक हजार बार धड़कता है तो इस कोशन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन नमबर बी इस दर आइट ऑप्शन चिपकली चिपकली का दिल एक मिनट में एक हजार बार धड़कता है आपका अगला कोशन भारत का कौन सा सहर गुलावी नगरी के नाम से जाना जाता है तो इस कोशन का जो सही जवाब होगा ऑप्शन नमबर डी इस दर आइट ऑप्शन जैपुर जैपुर को गुलाव की नगरी के नाम से जाना जाता है आपका अगला कोशन है भै कौन सा जीप है जो नर से मादा बन सकता है तो आपका सही जवाब है ऑप्शन नमबर सी इस दर आइट ऑप्शन ऑक्टोपस ऑक्टोपस एक ऐसा जीप है जो नर से मादा बन सकता है आपका अगला कोशन ऐसा कौन सा जानबर है जो खड़े खड़े सोता है तो इस कोशन का जो सही जवाब है ऑप्शन नमबर सी इस दर आइट ऑप्शन गोड़ा गोड़ा एक ऐसा जानबर है जो खड़े खड़े सोता है आपका अगला कोशन कौन से जानबर के बच्चे पैदा होते ही चलने और दोड़ने लगते हैं तो आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नमबर बी इस दर आइट ऑप्शन गोड़ा आपका अगला कोशन किस पोधे से बच्चु का जहर तुरंत उतर जाता है तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नमबर डी इस दर आइट ऑप्शन कनेर कनेर के पत्तों को पीज़ कर पिलाने से बिच्चु का जहर तुरंत उतर जाता है अगला कोशन है लाल मिर्च भारत के कौन से राज में सबसे अधिक पैदा की जाती है तो इस कोशन का जो राइट ओपसन है ओपसन नमबर B इस दा राइट ओपसन आंधपरदेश आंधपरदेश में सबसे ज़्यादा लाल मिर्च पैदा की जाती है आपका अगला कोशन दुनिया में सबसे महंगा कुन किस जीप का होता है तो इस कोशन का जो राइट ओप्षन है ओप्षन नमबर A is the right option केकड़ा केकड़ा एक ऐसा जीब है जिसका खून सबसे ज़्यादा महेंगा होता है अगला कोशन है संसार का सबसे बड़ा कचुवा कहां पाये जाता है तो इस कोशन का जो राइट ओप्षन है ओप्षन नमबर A is the right option औस्टेलिया औस्टेलिया में सबसे बड़ा कचुवा पाये जाता है आपका अगला कोशन कौन से देश में साधी करने से पहले रोना पड़ता है तो इस कोशन का जो राइट ओप्षन है ओप्षन नमबर B is the right option चीन चीन देश एक ऐसा देश है जिसमें साधी करने से पहले रोना पड़ता है अगला कोशन सापको अपना भोजन पचाने में लगबग कितना समय लगता है तो इस कोशन का जो राइट ओप्षन है ओप्षन नमबर A is the right option दो दिन सापको अपना भोजन पचाने में दो दिन का समय लगता है आपका अगला कोशन ज्यादा कॉफी पीने से कौनसी बीमारी का खत्रा रहता है तो आपका सही जबाब है ओप्षन नमबर B is the right option कैंसर ज्यादा काफी पीने से कैंसर जैसी बीमारी का खत्रा रहता है अगला कोशन कौनसा पौधा हवा को सबसे ज्यादा सुद्ध करता है तो आपका सही जबाब है ओप्षन नमबर C is the right option एलोवेरा एक ऐसा पौधा है जो हवा को सुद्ध करता है अगला कोशन है उड़ने वाले साप को कौनसी देज में पाया जाता है तो आपका सही जबाब है ओप्षन नमबर B is the right option अफ्रीका अफ्रीका में उड़ने वाले साप पाया जाते है आपका अगला कोशन है सबसे ज़्यादा कार कौनसे देश में है तो इस कोशन का जो राइट ऑप्षन है ऑप्षन नमबर B is the right option चीन सबसे ज़्यादा कार चीन में पाया जाती है अगर गाईज आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब एंड वीडियो को शेर और लाइक करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में चैनल पर बने रहें थैंक्यू गाईज